आज हमारे इस वीडियो में हम बात करेंगे वजाइनल डिस्चारज के बारे में हमें अक्सर पूछा जाता है कि क्या वजाइनल डिस्चारज नॉर्मल होता है और बात करेंगे डिटेल में जानते हैं वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चानल पर नए हैं तो चानल को सब्सक्राइब कर ले और बैल आइकन प्रेस करना ना भूले सभी लेटिस्ट वीडियो की अपडेट पाने के लिए चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं वजाइनल डिस्चार्ज वजाइना की म्यूकिस के डिस्चार्ज को कहते है हर औरत को वजाइनल डिस्चार्ज होता है और अक्सर ये नॉर्मल होता है वजाइनल डिस्चार्ज हमारी वजाइना को लुब्रिकेट करता है और हर अवरत को teenage में यह बजाइननल डिश्चाज होना स्टार्ट हो जाता है हर अवरत को normal vaginal discharge होता है जिसे हम leukeira कहते हैं period cycle के पहले हाफ में जो evolution नहीं हुआ हो तो vaginal discharge thick act white के जैसा होता है और वो normal vaginal discharge होता है evolution के बाद यह discharge थूड़ा yellowish हो सकता है ये भी normal discharge होता है कभी कभी patients हम से पूछते हैं कि क्या pregnancy में भी discharge होता है या नहीं जी हाँ हो सकता है अगर pregnancy के hormones के वज़े से आपके वजाइना पर असर पड़ता है तो pregnancy में भी vaginal discharge हो सकता है अब हम बात करते हैं abnormal vaginal discharge के बारे में abnormal vaginal discharge तभी होता है जब discharge में blood हो या smell आने लगे, dry vaginal होने लगे या vaginal discharge की वजहे से आपको itching हो और कभी-कभी patients को काफी ज़ादा wet लगना start हो जाता है उनको के लिए panty liner या paddy use करना पड़ता है तो इसे हम abnormal discharge कहते हैं abnormal vaginal discharge के क्या sign and symptoms होते हैं सबसे पहला symptoms है discharge से smell आना, दूसरा symptoms है ज़ादा quantity में discharge आना कभी-कभी patients को शिकायत होती है कि उनको बहुत ज़ादा quantity में discharge होता है जिसके वजह से उनको pad का use करना पड़ता है, panty liner यूज़ करना पड़ता है और उन्हें पूरे दिन काफी गीला महसूस होता है तीसरा होता है discharge का color कभी-कभी discharge green color, yellow color या red color का भी हो सकता है बलडाने की वजह से वो ठिक भी होता है और number four symptoms है जब vaginal discharge की वजह से आपकी day-to-day life की activities affect होने लगे आपको eating होने लगे और इसको भी हम abnormal discharge कहते हैं तो ये सभी symptoms होते हैं abnormal vaginal discharge के और जब आपको ऐसे symptoms हो तभी आपको अपने doctor से एक बार बात करनी चाहिए उनकी इसमें आपको treatment लेना चाहिए abnormal discharge होने की कई reasons हैं जैसे yeast infection, bacterial infection, over consumption of antibiotic या जादा stress लेना तो आज हमने जाना abnormal vaginal discharge के बारे में और उसके symptoms के बारे में उमीद है ये information आपके लिए useful रही होगी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को like and share जरूर करें मिलते हैं हमारी next वीडियो में ऐसे ही interesting और health से जुड़े topics के साथ Thank you so much